हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका A TO Z classes में। आज मैं Chemistry का बहुत ही महत्वपूर्ण objective का क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि बिहार बोर्ड के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी प्रश्न बिहार बोर्ड के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने जा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर वन, यदि प्रतिक्रिया ए प्रतिफल के रूप में बी बन रहा है, इसका वेग का नियम दिया हुआ है माइनस डी ए बटे डी टी बराबर टू डी बी बटे डी टी, प्रतिक्रिया का वेग नियम। तो यहाँ पर कि प्रतिक्रिया का वेग नियम क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए टू लगा हुआ है ऊपर में, तो इधर नीचे ए के तरफ करते हैं तो वन बाई क्या हो जाएगा, one by two minus D A by D T. इसका मतलब हुआ कि ए में वन बाई टू लगेगा तो ए का गुणांक दो आ जाएगा, तो ए पर पावर दो होगा, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा minus D A by D T बराबर के इंटू ए पर पावर टू। तो पहला का सही आंसर ए होता है। क्वेश्चन टू, वैसा कारक जो अभिक्रिया की दर को प्रभावित करता है। तो यहाँ पर ताप भी प्रभावित करता है, दाब और सांद्रण, तीनों जो है अभिक्रिया के दर या वेग को प्रभावित करता है। तो यहाँ पर इनमें से सभी आंसर सही होगा। तो दो का आंसर क्या होता है, डी, इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर थ्री, उत्प्रेरक वे पदार्थ होते हैं जो किसी रासायनिक अभिक्रिया की गति को, ऑप्शन दिया हुआ है सिर्फ बढ़ाते हैं, सिर्फ घटाते हैं, बढ़ाते या घटाते हैं। देखिए उत्प्रेरक दो प्रकार का होता है मेन रूप से, एक धनात्मक उत्प्रेरक, एक ऋणात्मक उत्प्रेरक। मेनली टू टाइप्स और टाइप्स इसके होते हैं। तो धनात्मक उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है और ऋणात्मक उत्प्रेरक अभिक्रिया के वेग को घटाता है। तो यहाँ केवल उत्प्रेरक बोला गया है, तो बढ़ा भी सकता है, घटा भी सकता है। तो यहाँ पर आंसर क्या देना है, उत्प्रेरक वे पदार्थ है जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ाते या घटाते हैं। लेकिन यही धनात्मक उत्प्रेरक के बारे में बोल देगा तो केवल बढ़ाते हैं, ऋणात्मक उत्प्रेरक बोलेगा तो केवल घटाते हैं। लेकिन केवल उत्प्रेरक क्वेश्चन में दिया रहे तो बढ़ाते या घटाते हैं। तो तीन का सी सही आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर चार, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए टी हाफ का मान होता है। टी हाफ मतलब अर्ध आयु, अभिकारक के प्रारंभिक सांद्रण को आधा होने में लगा समय को हम लोग अर्ध आयु कहते हैं। तो यहाँ पर प्रथम कोटि के लिए क्या होता है, देखिए कंफ्यूज नहीं, सी और ए एक जैसा लग रहा है, लेकिन यहाँ जीरो पॉइंट नाइन है, नाइन सिक्स थ्री बाई के है, वहाँ zero point six nine three by, थोड़ा सा का मिस, थोड़ा सा का देखने में प्रॉब्लम। तो यहाँ पर ध्यान से देखना है कि zero point six nine three by के होता है, तो चार का आंसर ए होगा, सी नहीं मारना है। जल्दीबाजी में बच्चे सी देख के मार देते हैं, जबकि आंसर क्या है? Zero point six nine three by K. तो चार का ए सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, अभिक्रिया के पश्चात उत्प्रेरक की मात्रा। तो देखिए उत्प्रेरक क्या करता है? अभिक्रिया को प्रारंभ नहीं करता है और अभिक्रिया में भाग भी नहीं लेता है, केवल अभिक्रिया के वेग को बढ़ा बढ़ाता है या घटाता है। तो अभिक्रिया के अंत में उत्प्रेरक की मात्रा क्या रहती है? अपरिवर्तित रहती है, मतलब उसमें कोई परिवर्तन, उसकी मात्रा ना तो बढ़ती है ना तो घटती है। तो क्या आंसर होगा? उत्प्रेरक की मात्रा अपरिवर्तित रहती है। तो पाँच का ए सही आंसर होगा। सिक्स, अभिक्रिया N two plus three S two, two N S three में अमोनिया के बनने के दर के गायब होने की दर की, तो यहाँ पर टू इंटू है तो इसका क्या हो जाएगा? वन बटे two D N S three बटे डी टी। तो वन बटे टू जिधर भी जाएगा तो दो से गुना होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? दुगनी, क्योंकि अभिक्रिया का वेग निकालते हैं तो जितना गुणांक रहता है उसको बटा में करते हैं। तो एन एस थ्री का वेग निकालना है अमोनिया का, तो वन बटे टू जाएगा, तो बटा में टू है तो वो दूसरे तरफ जाएगा तो गुना में हो जाएगा, तो दो गुनी हो जाएगी। तो छठा का आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर दुगनी होती है। तो सिक्स का सही answer A. Question number eight, किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निर्भर नहीं करता है। यहाँ पर कह रहा निर्भर नहीं करता, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? अभिकारकों की सांद्रता पर। तो आठ का सही आंसर क्या होता है? सी। क्वेश्चन नाइन, उदासीनीकरण की क्रिया को पूर्ण होने में लगा समय। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया बहुत तीव्र होती है तो समय बहुत कम लगेगा। तो आंसर क्या होगा? दस पे पावर माइनस दस सेकेंड, मतलब बहुत कम समय लगता है। तो नाइन का आंसर क्या होता है? बी, दस पे पावर माइनस दस सेकेंड। टेन, वह अभिक्रिया जिसमें दो अभिकारक भाग लेकर उत्पाद बनाते हैं। तो दो अभिकारक, तो यहाँ पर दुई अनुक हो जाएगा। तीन अभिकारक रहता तो त्रि अनुक होता। तो यहाँ दो अभिकारक भाग लेकर उत्पाद बना रहे हैं, तो दस का आंसर बी होता है, दुई अनुक। इलेवन, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई है। तो यहाँ इकाई होता है वेग स्थिरांक का, आपको याद करना पड़ेगा के का मात्रक mole litre inverse second inverse. तो शून्य कोटि के लिए क्या होता है? Mole litre inverse second inverse. यही प्रथम कोटि रहता तो सेकेंड इनवर्स केवल होता है इसका मान। तो ग्यारह का आपका सही आंसर होता है डी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न में से किस समीकरण द्वारा त्वरित वेग बतलाया जाता है? तो वेग को सूचित करने का होता है माइनस डी सी बटे डी टी। सी क्या है? कंसंट्रेशन है, तो ए का निकालना रहेगा तो ए का कंसंट्रेशन, बी का निकालना रहेगा तो बी, सी जो है सिंपल कंसंट्रेशन के लिए मान लिया गया है। तो ट्वेल्व का आंसर ए होता है माइनस डी सी बटे डी टी। क्वेश्चन नंबर तेरह, किसी रासायनिक क्रिया की दर क्या होती है? मतलब ताप बढ़ने से घटती है कि ताप बढ़ने से बढ़ती है, या ताप पर निर्भर नहीं करती, या सांद्रता पर निर्भर नहीं करती। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हमारा क्या है? ताप बढ़ने से अभिक्रिया की दर बढ़ती है। कोई भी अभिक्रिया रहेगा तो जनरली ताप बढ़ने से क्या होगा? बढ़ेगा। इसी तरह से वीडियो को अंत तक देखते रहें। सभी प्रश्न आपके बिहार बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण objective डाला गया है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर चौदह, किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणुओं, परमाणुओं या आयनों की संख्या को कहते हैं, अथवा के बाद आयन होगा, आयन की संख्या कहलाती है। तो इसको आणविकता बोलते हैं या अनुकता बोला जाता है या अनुसंख्यता। तो चौदह का आंसर क्या होता है? ए नंबर, अनुकता या अनुसंख्यता, या आणविकता आंसर आता तो आणविकता भी होता। तो चौदह का सही आंसर ए है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किसी रासायनिक अभिक्रिया का अधिकतम वेग होता है। तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया का अधिकतम वेग क्या ध्यान रखना है, इसको ध्यान से समझिएगा कि दस पे पावर माइनस बारह सेकेंड क्या होता है अधिकतम वेग। क्या होता है? मतलब बहुत ज़्यादा से ज़्यादा वेग रहेगा तो समय बहुत कम लगेगा। अभिक्रिया जितना ज़्यादा वेग अधिकतम रहेगा समय उतना कम लगेगा। तो यहाँ पर दस पे पावर माइनस बारह सेकेंड, तो पंद्रह का सही आंसर बी होता है। क्वेश्चन सोलह, किसी उत्प्रेरक की उपस्थिति के कारण ऊर्जा अवरोध की ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बढ़ेगा कि घटेगा कि अप्रभावित रहती है कि स्थिर रहती है? तो इसका सही आंसर है ऊर्जा अवरोध की ऊर्जा घटती है। तो सोलह का सही आंसर बी होता है, घटती है। आँखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं है। आँखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं है। यही समय है कुछ करने का मेरे दोस्त, इसे खोना नहीं है। जी हाँ स्टूडेंट, आज का समय बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब बहुत ही कम समय बचा है आपके एग्जाम के लिए। तो इसी तरह objective के साथ objective पैंतीस में पैंतीस बनाने की गारंटी रहेगी। तो आप हमारे objective को अंत तक जरूर देखते रहें। सभी चैप्टर का objective आपको मिलता रहेगा।
क्वेश्चन सत्रह, प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्ध आयु निर्भर नहीं करता है। तो प्रथम कोटि का अर्ध आयु टी हाफ बराबर क्या होता था? Zero point six nine three by K. तो यहाँ प्रारंभिक सांद्रण पर निर्भर नहीं करता है। ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी आता है कि सिद्ध करे कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया की अर्ध आयु प्रारंभिक सांद्रण से स्वतंत्र होता है या निर्भर नहीं करता है। तो सत्रह का सही आंसर ए होता है। क्वेश्चन अठारह, किसी वस्तु के प्रतिक्रिया करने का दर निर्भर करता है। तो यहाँ पर याद रखिएगा कि प्रतिक्रिया करने का दर जो निर्भर करता है सक्रिय भार पर, या सक्रियण भार भी लिख सकते हैं। तो यहाँ अठारह का सही आंसर डी होता है, सक्रिय भार। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किसी शून्य कोटि की अभिक्रिया की दर। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया की दर क्या होता है? कंसंट्रेशन पर पावर जीरो होगा। कोटि जब जीरो है तो पावर क्या हो जाएगा? जीरो। तो जीरो पावर क्या होता है? निश्चित। तो यहाँ पर अभिक्रिया की दर क्या होगी? निश्चित होगी। तो शून्य कोटि अभिक्रिया की दर क्या होती है? निश्चित होती है, मतलब समय के साथ बढ़ती या घटती नहीं है। तो आंसर क्या होगा? उन्नीस का ए सही आंसर होता है। क्वेश्चन नंबर बीस, किसी रासायनिक अभिक्रिया में वेग निर्धारक पद है। तो वेग निकाला जाता है मंद पद पर, अंतिम या प्रारंभिक पद पर नहीं। जो पद ये दो या दो या दो से अधिक पद में अभिक्रिया यदि संपन्न हो रही है तो जो अभिक्रिया स्लो रहेगा, मंद रहेगा, तो मंद पद पर अभिक्रिया का वेग निर्धारक पद होता है। तो बीस का सही आंसर ए होगा। विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। इक्कीस, किसी रासायनिक अभिक्रिया में किसी भी क्षण किया गया, ज्ञात किया गया वेग कहलाता। तो किसी भी क्षण को बोला जाता है तात्क्षणिक। एट रैंडम जब निकाला जाएगा तो उसको क्या बोला जाएगा? तात्क्षणिक वेग। तो इक्कीस का सही आंसर क्या होता है? तात्क्षणिक वेग। और समय अंतराल में यदि रहेगा, किसी भी क्षण के जगह पर दे दिया जाए किसी समय अंतराल में ज्ञात किया गया वेग, तो उसको लिखेंगे औसत वेग। लेकिन किसी भी क्षण ज्ञात किया गया वेग बोलेगा तो तात्क्षणिक वेग। तो याद रखिएगा औसत वेग और तात्क्षणिक वेग में थोड़ा सा का अंतर है। वहां पर यदि दे दिया जाए किसी समय अंतराल में, तो समय अंतराल रहेगा तो औसत वेग, और किसी भी क्षण ज्ञात किया गया वेग तात्क्षणिक वेग। तो इक्कीस का सी सही आंसर होगा।
22 प्रथम कोटि की अभिक्रिया में एक पदार्थ की मात्रा 100 वर्ष में विघटित होकर आधी रह जाती है, तो इसकी मात्रा चौथाई होने में कितना समय लगेगा? तो इसका ध्यान दीजिएगा, 22 का 50 वर्ष आंसर होगा, 22 का ए। 23 सक्रियण ऊर्जा, सक्रियण संकर की ऊर्जा होती है, तो यहाँ पर क्या एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स जिसको बोलते हैं हम लोग, तो अभिकारक और उत्पादक दोनों की ऊर्जा से अधिक होगा। एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स जो होता है, अभिकारक और उत्पाद जो प्रतिफल बनता है, दोनों के ऊर्जा से अधिक रहता है। तो तेईस का आंसर क्या हो जाएगा? सी। क्वेश्चन नंबर चौबीस, द्वितीय कोटि की अभिक्रिया में वेग स्थिरांक की इकाई होती है, मतलब के का मात्रक क्या होता है? तो याद रखिएगा second inverse mole inverse litre. तो चौबीस का ए सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, टंगस्टन के पृष्ठ पर अमोनिया का विघटन किस कोटि की अभिक्रिया है? टंगस्टन की जगह पर प्लेटिनम भी दे सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये अमोनिया का विघटन जो होता है शून्य कोटि का पालन करता है। किस किस प्रकार की अभिक्रिया का पालन करता है? तो शून्य कोटि अभिक्रिया का पालन करता है। तो पच्चीस का सही आंसर क्या होगा? ए। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, अभिक्रिया H two plus O two बन रहा है एच टू ओ, तो कह रहा है किस प्रकार की अभिक्रिया होगा? अति मंद अभिक्रिया, मंद अभिक्रिया या तीव्र अभिक्रिया या मध्यम चाल की अभिक्रिया या मध्यम दर उसी को बोला जाता है। तो यहाँ पर ये तीव्र अभिक्रिया होती है, उदासीनीकरण अभिक्रिया है, तो ये क्या होगा? तीव्र अभिक्रिया। एच टू ओ टू पर बना रहा है एच टू, तो उदासीन, तो यहाँ पर छब्बीस का सही आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, किसी शून्य कोटि अभिक्रिया में अभिक्रिया के संपूर्ण होने के लिए समय कितना आवश्यक है, मतलब समय की आवश्यकता क्या होगी? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, समय आवश्यक समय क्या होता है शून्य कोटि के लिए ए बटा के या आर जीरो बटा टू के होता था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ए वाई के। ए क्या है? प्रारंभिक सांद्रण है, तो सत्ताईस का सी नंबर सही आंसर होता है। ए प्रारंभिक सांद्रण, ए के जगह पर आप आर जीरो का भी प्रयोग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, दर स्थिरांक इकाई निर्भर करता है, तो अभिक्रिया मतलब दर स्थिरांक मतलब वेग स्थिरांक इकाई का निर्भर करता है अभिक्रिया की कोटि पर, तो अट्ठाईस का सही आंसर बी होता है।
क्वेश्चन नंबर उनतीस, आर्हेनियस समीकरण है। यस, इसको याद करिएगा। आर्हेनियस समीकरण क्या होता है? के बराबर ए इंटू ई पर पावर माइनस ई ए बटे आर टी। तो उनतीस का ए सही आंसर होगा। तो क्या रखिएगा, उनतीस का ए। क्वेश्चन नंबर तीस, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ढाल का मान खींचा जाता है। तो ढाल का मान किसके किसके बीच खींचा जाता है? तो लॉग के तथा वन बटे टी के बीच। तो तीस का सही आंसर सी होता है। सफलता की चाबी कभी तैयार नहीं मिलती। सफलता की चाबी कभी तैयार नहीं मिलती, इसके लिए मेहनत का हुनर चाहिए।